हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी Irregular पीरियड के लिए कुछ सिंपल और इफ़ेक्टिव टिप्स जिससे Irregular पीरियड और PCOD को ठीक कर सकते हो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। Tip number one, magical drink. ये ड्रिंक अमेजिंग रिजल्ट देता है। इसको बनाने के लिए चाहिए इलायची, बड़ा इलायची, तेज पत्ता, दोनों को अच्छे से उबाल लेना है। ये Irregular पीरियड एंड PCOD के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। उसके बाद एक दो उबाल आने के बाद थोड़ा सा इसमें अजवाइन डालना है। उसके बाद पाँच मिनट तक इसको उबालना है। रेडी हो गए हमारे मैजिकल ड्रिंक। ये ड्रिंक लेना है, वो ले सकते हैं जिसके थ्री मंथ, टू मंथ या फिर सिक्स मंथ पीरियड नहीं हो रहा है, स्किप हो गया है, Irregular चल रहा है, PCOD का प्रॉब्लम है, इजीली इसको ले सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। जिन जिन को पीरियड का मसला हो रहा है उसका सॉल्व हो जाएगा, PCOD का प्रॉब्लम हो जाए बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। एंड आप लोगों को पीरियड के टाइम पे बहुत ज़्यादा क्रम्प आता है, बहुत ज़्यादा पेट दुखता है, बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता, इस ड्रिंक को पी कर देखो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिलेगी। सो अपना डाइट पे इसको इंक्लूड ज़रूर करें। टिप नंबर टू, Yoga बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर Irregular आपका पीरियड का प्रॉब्लम है या फिर आपका PCOD का या फिर आपका थायराइड का या फिर कोई भी हार्मोनल का प्रॉब्लम है, आपको Yoga बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपको वर्कआउट जिम में अगर जाके टाइम नहीं मिलता है तो आप घर पे कर सकते हो। आधा घंटा लगता है, तीन से चार चीज़ आप फॉलो करोगे तो इजीली ये सारे प्रॉब्लम से आप निकाल सकते हो। मैं आपको चार से पाँच दिखा रही हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। पहले तो आप दस से काउंट करो कि दस करो, उसके बाद पंद्रह करो, उसके बाद बीस करो। काउंटिंग आप थोड़ा धीरे धीरे करके आप इंक्रीज कर सकते हो। Yoga करने से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। Irregular अगर पीरियड हो रहा है ना, बहुत ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलता है। और PCOD का भी प्रॉब्लम है वो भी आपको बहुत अच्छे से रिजल्ट मिलता है। आप एक काम कर सकते हो, कोई भी चीज़ आपको नहीं करना होता है या फिर आपके पास टाइम नहीं है तो आप वॉक करो। थर्टी मिनट्स का वॉकआउट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका टेरेस पे या फिर बिल्डिंग के नीचे भी आप वॉक करो। ये सारे चीज़ को आप अपने लाइफ में ऐड करोगे अपने हेल्दी लाइफस्टाइल में तो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। तो ज़रूर ट्राई करना। Tip number three, healthy diet, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Irregular पीरियड या फिर PCOD का प्रॉब्लम तभी होता है जब हमारे डाइट बहुत ज़्यादा पोर रहता है। हमेशा कोशिश करें हेल्दी डाइट लेने के लिए। आप सीजन का फ्रूट ले, आप वेजिस दो, घर का खाना खाओ, मैगी, पास्ता, बर्गर, बिस्किट या फिर कोई भी शुगर वाला चीज़, ये सारे चीज़ आप ना लो, बाहर का खाना मत खाओ। ग्रीन जूस लो, रेड जूस लो या फिर कोई भी घर का बना हुआ जूस पियो, बाहर का कोई भी डब्बा का जूस मत पिया करो।
अपने डाइट पे कुछ दिन तक आप किनुआ लो, राइस ना लो अगर Irregular पीरियड या फिर PCOD का प्रॉब्लम है। हमेशा कोशिश करो कि हेल्दी डाइट लेने के लिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा एंड आपका लाइफस्टाइल को थोड़ा सा चेंज भी करो। टिप नंबर फोर, स्ट्रेस। हम लड़कियां बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, इसके कारण हमें PCOD, PCOS, थायराइड ये सारे हार्मोनल प्रॉब्लम का सामना ज़्यादा करना होता है। तो स्ट्रेस मत लो, सबके लाइफ में उतार चढ़ाव आता है, तो स्ट्रेस थोड़ा कम लो ताकि हेल्दी लाइफ रहे एंड आप खुश रहो, बाहर जाओ, घूमो फिरो। एंड PCOD, Irregular पीरियड यही सारे कारण से होता है, तो स्ट्रेस थोड़ा सा कम लेके अपने आप को थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री रखो। Tip number five, hydration. I know winter का टाइम है, उतना दिल नहीं करते, फिर भी आपको तीन से चार लीटर पानी पीना ही पीना है, बॉडी को हाइड्रेट रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हाइड्रेशन अगर नहीं रहेगा तो PCOD, PCOS, irregular period, thyroid या फिर इंटरनल प्रॉब्लम धीरे धीरे शुरू हो जाता है। तो हाइड्रेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा हाइड्रेट रहेगा उतना ज़्यादा बॉडी हमारे क्लीन भी रहता है। Tip number six, good sleeps. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है सोने से पहले अपने बॉडी को स्ट्रेच करना, क्योंकि PCOD या फिर पीरियड का प्रॉब्लम हो, आपका बॉडी बहुत ज़्यादा दुखता है, कमर दुखता है, क्योंकि ये सारी चीज़ होता है लड़कियों को। तो सोने से पहले अगर स्ट्रेच कर लोगे तो आपको नींद बहुत ज़्यादा आता है और नींद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सब कुछ कर लोगे, वर्कआउट कर लोगे, डाइट कर लोगे, पर आप प्रॉपर अगर नहीं सोओगे, अपना रूटीन को अगर फिक्स नहीं रखोगे, आपका कुछ काम नहीं होने वाला है। सो अच्छे से टाइम से सोना, टाइम से उठना, एक डिसिप्लिन मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अच्छा डॉक्टर हमेशा बोलता है कि अच्छा खाना खाओ, अच्छे से वर्कआउट करो और अच्छे से सो। ये तीन ही चीज़ आपको की है एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए। तो ये सारी चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बॉडी को रेस्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसको याद रखें। टिप नंबर सेवन, मेरा फेवरेट कड़ी पत्ता, जो इतना ज़्यादा बेनिफिट है इसका, जितना बोलूँ उतना ही कम है। अभी तक तो I think आप सबको ही पता होगा, कड़ी पत्ता इंटरनल एक्सटर्नल दोनों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है and PCOD, PCOS and irregular period के लिए मैजिक के जैसे वर्क करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, नेचर से हमें इतना अच्छा अच्छा चीज़ दिया होता है, हमें पता ही नहीं होता है, हमारे आसपास में ही होता है। सो ये कड़ी पत्ता बहुत ज़्यादा हेल्प करता है अगर Irregular आपका पीरियड हो रहा है। और एक चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ कि कड़ी पत्ता का अगर पेड़ है, आप फ्रेश अगर लीफ ले रहे हो तो कोशिश करो शाम होने से पहले उसको लेके रखने के लिए, क्योंकि शाम के टाइम पे कोई भी पेड़ पे ऐसे आ, मतलब हाथ देना नहीं चाहिए, मेरी अम्मी बोलती है, इसलिए मैंने आप लोगों से शेयर किया है। एनीवेज, फ्रेश कड़ी पत्ता मैंने ले लिया है। कड़ी पत्ता का फ्रेश लीफ बहुत ज़्यादा खुशबू देता है और बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है हमारे Irregular पीरियड या फिर PCOD को बैलेंस करने में। तो कड़ी पत्ता कैसे लेना है? कड़ी पत्ता सोने से पहले हमें लेना है, चार से छः लेना है। अगर आप शुरू शुरू में नहीं ले पा रहे हो तो चार लीव्स ले लो, या फिर आप ले पा रहे हो तो छः। वैसे तो कोई मसला होता नहीं है क्योंकि कड़ी पत्ता वैसे ही बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगता है। सो अच्छे से इसको चुई करके खाना है। पर आप कोशिश करो कि आप जो वाटर ले रहे हो वो रूम टेम्परेचर में भी ले सकते हो या फिर हल्का सा गुनगुना भी ले सकते हो। तो सोने से एक घंटा पहले आपको ये पूरा प्रोसेस करना है। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। जस्ट अपने डाइट पे इंक्लूड करो, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, रिजल्ट आपको खुद ही मिल जाएगा। तो इसको सोने से पहले आप ले लो। और हाँ गाइज, कड़ी पत्ता कोशिश करें कि ये फ्रेश लिया करें, ड्राई ना ले। Tip number eight, cinnamon tea. Cinnamon tea बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है Irregular periods, PCOD, PCOS या फिर थायराइड का प्रॉब्लम के लिए भी। कोई भी हार्मोनल प्रॉब्लम है, सिनेमन टी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। सिनेमन टी को कोशिश करें कि घर पे ही बना लीजिए। घर पे बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है। जस्ट स्टिक को लेना है, उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। इसका जो चूरन बन जाएगा उसके बाद कोई भी कांच का कंटेनर में इसको स्टोर करना, बहुत ही लॉन्ग टाइम तक ये रहता है। मार्केट वाला मत यूज़ करना, उसमें अगर कुछ और मिक्स रहेगा तो उतना इफेक्टिव रिजल्ट नहीं मिलता है। गर्म पानी में या फिर थोड़ा सा गुनगुना पानी में इसको मिक्स करने के बाद इसको आप पी सकते हो सिप सिप करके। सिनेमन टी पीने से आपका Irregular पीरियड का प्रॉब्लम सॉल्व होता है, PCOD का प्रॉब्लम सॉल्व होता है, थायराइड का प्रॉब्लम सॉल्व होता है। PCOD PCOS जब होता है तो आपका वेट बहुत गेन होता है, एकदम झट से गेन हो जाता है। तो उसमें वेट को मैनेज करने में, बैलेंस करने में भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो इसको आप अपने डाइट पे ज़रूर इंक्लूड करो। बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है पीरियड के टाइम पे, बहुत ज़्यादा पेट दुखता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, क्रम्स आता है, तो सिनेमन टी पीने से आपको पेन जो होता है वो बहुत हद तक आपको रिलीफ मिलता है। ये सारे चीज़ को फॉलो करो, क्योंकि घर पे जो सारी चीज़ आप फॉलो करोगे आपका लॉन्ग टाइम तक आपको वो सारे चीज़ का बेनिफिट मिलेगा। अब डॉक्टर के पास में जो मेडिसिन होता है, एक टाइम पे चलो आपका पीरियड नहीं हो रहा है, आप जा रहे हो मेडिसिन ले रहे हो, वन मंथ ले लिया, टू मंथ ले लिया, ज़िंदगी भर तो नहीं ले सकते क्योंकि उसका बेनिफिट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट है, फ्यूचर में प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। एंड कोई भी मेडिसिन आपका हार्मोनल प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करता है। फॉर माय एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है आपको। सो, घर पे बैठ के भी आप इजीली अपना हार्मोनल प्रॉब्लम का Treatment कर सकते हो।
Irregular पीरियड है वो भी आपका क्योर हो जाएगा PCOD, PCOS या फिर थायराइड, ओनली आपका हेल्दी लाइफस्टाइल से। सो, आज जो मैंने वीडियो में दिखाया है अपने लाइफ में, लाइफस्टाइल में, अपने डाइट पे ऐड करो, देखो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल रही होगी। एंड वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी मेरा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, हेल्दी रहिए और अपना लाइफ को एंजॉय कीजिए।